सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो हम लोग करेंगे टॉप हंड्रेड Current affairs आपके Airforce और Navy एग्जाम के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। December महीने का पूरा मैंने कंपाइलेशन बनाया है, यानी December महीने के जो टॉप हंड्रेड Current affairs थे उनको यहाँ पर कंपाइल किया। वैसे मैंने एक भी महीने का अभी तक कंपाइल नहीं किया है और December महीने का कंपाइल करने का रीज़न सिर्फ एक ही है कि अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि एक महीना Current affairs जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है आपके Airforce और Navy एग्जाम के लिए, तो वो है December का महीना। अगर आपको सिर्फ एक ही महीने का Current अफेयर पढ़ना है तो मैं बोलूँगा कि सिर्फ December महीने का पढ़िए, क्योंकि December महीने का Current अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है अगर जिस टाइम आपका एग्जाम शेड्यूल्ड है उस हिसाब से। तो इसी वजह से मैंने कंपाइलेशन बनाया है ताकि अगर आपने मिस भी कर दिए हैं December महीने Current affairs तो आपका एक बार फिर से, मतलब अगर आपने मिस कर दी हैं तो कवर हो जाए पूरा। और अगर आपने कर रखा है, यानी बहुत लोगों ने कर रखा है, मुझे पता है कि मैंने पहले से बोला था कि बहुत इंपॉर्टेंट है Current affairs December महीने के, तो जिन लोगों ने कर रखा है उन लोगों का बहुत अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा और उनके यहाँ पर Current affairs के मार्क्स जो है आराम से पक्के हो जाएंगे। तो चलिए, और देखिए बहुत मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में, क्योंकि ये पहले तो हंड्रेड इन क्वेश्चंस को कंपाइल करना, फिर उस वीडियो को बनाना, तो बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हो सकता है इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जहाँ भी जो भी आपका फ्रेंड हो Airforce या Navy की तैयारी कर रहा हो, तो प्लीज़ उस वीडियो तक, इस वीडियो को उस तक पहुँचाइए, ठीक है। तो आप लोगों को दो काम बनता है, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, और आप लोगों से मैं कुछ नहीं मांगता। तो चलिए शुरू करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, which state has been adjudged the best state at 2018 IITF Delhi। तो कौन सा यहाँ पर बेस्ट स्टेट निकल के सामने आया है? जे एंड के, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या फिर वेस्ट बंगाल। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड, ठीक है। इसका सही answer option number C Uttarakhand. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which Indian philanthropist has been bestowed with the highest French civilian distinction Chevalier de la Legion Honour। तो ये एक अवार्ड मिला है फ्रेंच फ्रांस में, किसको मिला है ये? ये मिला है अजीम प्रेमजी को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, the bilateral naval exercise Konkan 18 has started between India and which country. तो कोंकण 18 ये एक एक्सरसाइज का नाम है, एक नेवल एक्सरसाइज है, इंडियन Navy के बीच में होगा और किस और Navy के बीच में होगा ये आपसे पूछा है। जापान, सिंगापुर, इंडोनेशिया, फिर यूके। तो ये होगा इंडिया और यूके की नेवल एक्सरसाइज, नेवल फोर्सेस के बीच में, ठीक है। ये कहाँ पे होगा? ये गोवा में होगा, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the air force units of India and which country are scheduled to participate in exercise Cope India 2019। तो इंडिया की Airforce और कौन सी कंट्री की Airforce यहाँ पर कोप इंडिया 2019 इसमें एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेंगी? साउथ अफ्रीका, यूएस, चाइना या फिर मालदीव्स। तो आंसर है इसका option number B United States, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, who has been elected the first women president of Georgia. तो जॉर्जिया कंट्री की सबसे प्रथम विमेन राष्ट्रपति यानी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है?
जेनिसा रे, मेलिसा फे ग्रीन, स्यू मॉन्ड किड या फिर Salome Zurabishvili. Answer option number D Salome Zurabishvili. ठीक है, अगला क्वेश्चन है on which of the following dates the International Day of Solidarity with the Palestinian people is observed. तो नवंबर 28, 29, 30 या फिर 27। Answer option number A November 28। अगला क्वेश्चन है which city is the which city is the venue of the South Asia Regional Youth Peace Conference? Kathmandu, Colombo, New Delhi या फिर Vientiane. Answer option number C New Delhi. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है who has been appointed the new chairman of National Skill Development Corporation. Option है आपके अनिल मानीभाई नायक, सुनील अरोड़ा, निशांत जैन या फिर पी एस चाकू। तो इसका सही आंसर है option number C Nishant Jain. अगला क्वेश्चन है which country has become the first NATO nation to appoint a female chief of armed forces? Slovenia, Belgium, Italy या फिर लग्जमबर्ग। तो आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी लग्जमबर्ग। अगला क्वेश्चन है Iravatham Mahadevan the renowned epigraphist has passed away recently, he was from which state? तो इनका भी हाल ही में निधन हो गया इरावातम महादेवन का। तो ये कौन से स्टेट के रहने वाले हैं और ये बहुत अच्छे एपिग्राफिस्ट थे। ठीक है, एपिग्राफिस्ट का मतलब है जो स्टोन स्कल्पचरिंग करता है, यानी स्टोन में जो लिखता हो, जो लिखा होता है उसको पढ़ता है, उसको बोलते हैं एपिग्राफिस्ट। तो ये कौन से स्टेट के थे? Andhra Pradesh, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu. Answer option number D Tamil Nadu. ठीक है, तो नाम याद रखना और स्टेट याद रखना और किससे रिलेशन है इनका ये याद रखना है। ठीक है, इरावातम महादेवन। ठीक है, इरावातम महादेवन का नाम है और एपिग्राफिस्ट से इनका रिलेशन है और तमिलनाडु के रहने वाले थे। अगला, who has become the first Indian to won the I S S F highest shooting honour blue cross. तो ब्लू क्रॉस नामक टाइटल अभी किसने जीता है? तो ये जीता है अभिनव बिंद्रा ने। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है कि what is the theme of the 2018 World AIDS Day. तो वर्ल्ड एड्स डे पहले तो कब मनाया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। मनाया जाता है पाँच December को हर साल, और सॉरी एक December को, मैंने इस वर्ल्ड सॉइल डे समझा इसको। तो वर्ल्ड सॉइल डे होता है पाँच December को और जो वर्ल्ड एड्स डे होता है वो एक December को होता है। ठीक है, ये बहुत पॉपुलर है। तो एक December को वर्ल्ड एड्स डे होता है। उसका अभी क्या था, थीम क्या था? तो थीम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, थीम पूछा था आपके एग्जाम में। तो उसका थीम था नो योर स्टेटस। अभी इसका थीम ये क्यों रखा गया था ये भी पता होना चाहिए, क्योंकि आ, क्योंकि 37 मिलियन लोग यानी कि तकरीबन तीन करोड़ सत्तर लाख लोग यहाँ पर एच I V positive हैं और उनमें से बहुत लोगों को अपना स्टेटस नहीं पता है कि वो एच I V positive भी हैं। तो ठीक है, तो एक तरह से ये थीम रखा गया है कि नो योर स्टेटस, यानी कि अगर अब लोग अपना स्टेटस भी जान गए तो बहुत उनको फिर वो इलाज के लिए भी जा सकते हैं। तो इसी वजह से ये थीम रखा गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the European Union has recently announced to become the world's first climate neutral economy by which year? 2060, 2050, 2040 फिर 2030। Answer option number B 2050।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है which country will chair the Kimberley process from January 2019। तो कौन सी कंट्री यहाँ पर किम्बरले प्रोसेस को चेयर करेगी, ये पूछा गया आपसे। तो ये चेयर करेगी इंडिया, ठीक है। किम्बरले प्रोसेस क्या होता है, जो डायमंड कॉन्फ्लिक्ट में ट्रेड में जो डायमंड कॉन्फ्लिक्ट होता है उसके रिलेटेड ये है किम्बरले प्रोसेस। और इसको जो 2019 का जो एक बोल सकते हो वो चेयरमैन करेगा वो इंडिया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which city is the venue of the second international Ambedkar conclave 2018? New Delhi, Indore, Bhopal या फिर Chennai. Answer option number C in Bhopal, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है India first owl festival was held in which of the following cities. तो इंडिया का सबसे पहला आउल फेस्टिवल कहाँ पर हुआ ये आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन है Udaipur, Lucknow, Pune, Kolkata. Answer option number C Pune, ठीक है। आउल का जो बहुत ब्लैक मार्केटिंग वगैरह होता है तो इसी वजह से ये फेस्टिवल मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है which Bangladeshi activist has been chosen for the UNESCO Emir Jaber Al Ahmad Al Jaber Al Sabah prize for digital empowerment of persons with disabilities. तो किसको ये चुना गया है? साइदुल आलम, रफ़ीदा अहमद बोन्या, वास्कर भट्ट भट्टाचार्जी या फिर Taiba Majumdar. Answer option number C, क्या नाम है इनका? वस्कर भट्टाचार्जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which country is the partner country at the international C I I Agrotech 2018? UK, France, Germany या फिर Australia. Answer option number B France. अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि who is the author of the book Architecture of Justice, a pictorial walk through of the Supreme Court and High Courts of India? Kuldeep Singh, Vinay Thakur, Nageshwar Rao, फिर एस चंद्र रॉय। आंसर इसका option number B Vinay Thakur, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं विच नॉर्थ ईस्ट स्टेट, ठीक है, which north east state of India has recently signed pact with Estonian Academy on e governance? Assam, Nagaland, Tripura या फिर Mizoram. Answer option number B Nagaland. तो एस्टोनिया के साथ गवर्नमेंट के साथ यहाँ पर नागालैंड ने यहाँ पर ई गवर्नेंस के पर एक पैक्ट साइन किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following cities is the venue of the UN climate summit यानी कि कॉप ट्वेंटी फोर। तो कॉप का मतलब क्या होता है? कॉप का मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। अभी तो ये कहाँ पर हुआ ये ट्वेंटी फोर्थ इसका समिट? तो इसका ट्वेंटी फोर्थ समिट हुआ कैटोवाइस। ये कैटोवाइस कहाँ पड़ता है? ये पोलैंड की एक सिटी है, ठीक है। तो वहीं पर ये इस बार का कॉप ट्वेंटी फोर हुआ, ठीक है, क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग। अगला क्वेश्चन है which of the following countries has become the world's first nation to recognise orphanage trafficking as a form of modern slavery? Indonesia, Spain, Belgium या फिर Austria. Answer option number C Belgium. अगला क्वेश्चन है United States has signed trade pact with which of the following countries to replace North American Free Trade Agreement. तो नाफ्ता को यहाँ पर किस रिप्लेस किसने किया, किस कंट्रीज़ के साथ किया यूनाइटेड स्टेट्स ने? ये किया है कनाडा और मेक्सिको, जो इसकी दोनों बॉर्डर बॉर्डर कंट्रीज़ हैं। अगर ये यूएसए है तो यहाँ पर आपको कनाडा देखने को मिलेगा और नीचे इसके मेक्सिको देखने को मिलेगा आपको। अगला क्वेश्चन है which of the following is the first leader to lose freedom of Paris award?
तो ये कई बार मैं क्वेश्चन आपको करंट अफेयर की वीडियो में करवा चुका हूँ कि फ्रीडम ऑफ पेरिस अवार्ड किसे छीन लिया गया है, तो ये छीना गया है आउंग सान सू की, जो कि म्यांमार की एक लीडर हैं। और इनसे क्यों छीना छीना गया, क्योंकि ये रोहिंग्या के मसले को ये सॉल्व नहीं कर पा रही हैं, इसी वजह से ये इन्होंने अपना जो first freedom of Paris award है वो लूज़ कर दिया है। अगला क्वेश्चन है who has become the first Indian to be elected as the vice president of International Shooting Federation. तो I S S F का यहाँ पर कौन वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया? अभिनव बिंद्रा, रनिंदर सिंह, करण सिद्धू या फिर Yogeshwar Dutt. Answer option number B Raninder Singh. ठीक है, अगला क्वेश्चन है recently it was in news that India will host the G twenty summit in two thousand twenty two, which of the following is not a member of G twenty. अभी जी ट्वेंटी की जो समिट है वो 2022 में भारत इसको होस्ट करेगा। इनमें से कौन सा देश इसका मेंबर नहीं है, इसका सदस्य नहीं है जी ट्वेंटी का? ये है स्पेन। स्पेन इसका मेंबर नहीं है जी ट्वेंटी का। अगला क्वेश्चन है Cyril Ramaphosa who is expected to be the chief guest at 2019 Republic Day of India is president of which African country. तो साइरिल रामफोसा, ये क्वेश्चन मैं बता दूँ बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए, बहुत ज़्यादा चांसेस आपके एग्जाम में आएगा। ठीक है, मैं फिर से बता दूँ, रट लीजिएगा इस क्वेश्चन को। तो साइरिल रामफोसा ये कौन से देश के राष्ट्रपति हैं जो कि 26 जनवरी को जो रिपब्लिक डे होगा मनाया जाएगा उसमें चीफ गेस्ट के तौर पर आएंगे। तो ये हैं साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। पहले आना था डोनाल्ड ट्रंप को, लेकिन उन्होंने आने से मना कर दिया था, फिर इनको नियुक्त किया गया, मतलब नियुक्त किया गया, इनको बुलाया गया साइरिल रामफोसा को, जो कि साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट है। ये आएंगे अब जो हमारी टू थाउजेंड नाइनटीन का रिपब्लिक डे होगा उसमें। अगला है the second Russia India China R I C trilateral summit has recently held in which of the following cities? New Delhi, Beijing, Buenos Aires या फिर मॉस्को। तो ये हुआ है ब्यूनस आयर्स, जो कि है किस किस कंट्री की सिटी है? अर्जेंटीना की। ठीक है, तो यहाँ पर हुआ समिट अभी। अगला क्वेश्चन है which of the following words has been declared people words of 2019 by Cambridge dictionary. तो पीपल्स वर्ड यानी कि लोगों का शब्द, यहाँ पर कौन से शब्द को डिक्लेयर किया है कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने? ये किया है नोमोफोबिया को। नोमोफोबिया का मतलब पता होना चाहिए, बहुत अच्छा मतलब इसका। इसका मतलब ये है कि जब आपके पास आपका मोबाइल नहीं होता है तो जो आपको तड़पन होती है उस समय, जो आपके समय स्ट्रेस होता है, यानी कि मोबाइल ना होने, यानी कि जब आप अपने मोबाइल के बिना नहीं रह सकते तो उस समय जो आपकी तड़प होती है उसको बोलते हैं नोमोफोबिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है which city will be the venue of the India's first indigenous film festival 2019? New Delhi, Patna, Kolkata, Bhubaneswar. Answer option number D Bhubaneswar, जो कि है उड़ीसा की सिटी। ठीक है, ये यहाँ पर इंडिया का पहला इंडिजिनस, इंडिजिनस का मतलब है कि पहला खुद का जो भारत में हो रहा है फिल्म फेस्टिवल वो भुवनेश्वर में होगा। Which city will be the venue of the India's first indi, ये तो फिर वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, भुवनेश्वर इसका आंसर होगा। अगला, what is the theme of the 2018 International Day of Persons with Disabilities?
तो पर्सनस विद डिसेबिलिटीज़ का इस बार का थीम क्या होगा? ऑप्शन अपने देख सकते हो, इसमें जो सही आंसर है वो है option number D, last option है empowering persons with disabilities and ensuring inclusiveness and equality. अगला है what is the name of India's first locomotive less train which was recently news. फिर से यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक साइरिल रामफोसा वाला मैंने बताया था और एक ये वाला रट लीजिएगा इसको भी, बिल्कुल बहुत ज़्यादा आने के चांसेस हैं। इंडिया की पहली लोकोमोटिव लेस ट्रेन कौन सी होगी? ट्रेन 21, 18, 11, 36। बहुत बार बता चुका हूँ जब मैंने Current affairs कवर की है। इसका नाम है ट्रेन 18। इसका जो भी ट्रायल है वो भी सफल रहा है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ट्रेन 18। रट डालिए ट्रेन 18, ठीक है। अगला है which country has recently decided to withdraw its membership from OPEC as per as of January 2019। तो oil, oil and petroleum exporting countries इसका फुल फॉर्म है। कब बना था? 1987, सब कुछ बता चुका हूँ। कहाँ पर हेडक्वार्टर है? वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अभी कौन सी कंट्री इससे हटने की एक बात कही किस कंट्री ने? तो ये कही है कतर ने, जो कि है एशियन कंट्री। तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, कतर, ठीक है। ये 2019 में हटेगी। अगला क्वेश्चन है who has been awarded as PETA award for banning the Chinese manjha in Delhi. तो किसको पीटा अवार्ड से नवाजा गया है मांझा बंद करने के लिए? तो ये नवाजा गया है इमरान हुसैन को, जो कि दिल्ली गवर्नमेंट में एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा इमरान हुसैन। अगला क्वेश्चन है the Rakhi with Khakee initiative of which police station of Chhattisgarh holds the Guinness world record. तो राखी विद खाकी इनिशिएटिव जो लॉन्च किया गया था कौन से पुलिस स्टेशन के साथ, जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड, जिसने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, तो ये था बिलासपुर पुलिस स्टेशन, ठीक है। बिलासपुर जो कि छत्तीसगढ़ में पड़ता है। तो वहाँ के जो एसपी साहब थे, जो कि एक मुस्लिम थे, तो जो बहुत अच्छी बात देखने को यहाँ से मिली, उन्होंने ये इनिशिएटिव चालू किया था राखी विद खाकी, जहाँ पर आ, बहुत सारी लड़कियों ने पुलिसमैन को राखी बांधी और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, ठीक है। तो option number C Bilaspur police. अगला क्वेश्चन है which international organisation will provide a dollar eighty five million loan for skill development in Odisha. तो कौन सी इंटरनेशनल गवर्नमेंट ये लोन प्रोवाइड करेगी उड़ीसा को? ये करेगी ए डी बी, यानी कि Asian development bank, option number D, ठीक है। ए डी बी का मतलब होता है एशियन डेवलपमेंट बैंक। अगला क्वेश्चन है who has been sworn in as the new president of Mexico. तो मेक्सिको का नया राष्ट्रपति अभी किसे नियुक्त किया गया है, कौन बना है, यानी किसने अभी शपथ ली है मेक्सिको के नए राष्ट्रपति के तौर पर? तो ये ली है एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। कई बार बता चुका हूँ, रट लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो ये मेक्सिको का और एक मालदीव्स का। मालदीव्स का कौन अभी राष्ट्रपति बना है, इसकी स्वॉर्न इन यानी कि शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री मोदी भी गए थे, उसका नाम कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख के बताएंगे कि वहाँ उन वो कौन बने मालदीव्स के अभी नए राष्ट्रपति। मेक्सिको के तो हैं एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। बहुत दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेक्सिको के और मालदीव्स के। मालदीव्स का तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, नहीं आएगा तब मैं बताऊंगा आपको। अगला, what is the objective of heart attack rewind campaign launch by F S S A I. तो ये इसका है Option number D all of the above, यानी eliminate industrial product trans fats, promote use of indigenous refined vegetable oil और प्रमोट हाइजीनिक फूड। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर की, which city is the venue of the Asia Pacific summit 2018? Delhi, Kathmandu, Vientiane या फिर Mali. Answer option number A New Delhi. अगला है which of the following theatre level maritime war exercise will be conducted by Indian Navy? Sagar Kavach, Avardhan, S C Vigil या फिर ट्रॉपिक्स। तो ये करेगी यहाँ पर ट्रॉपिक्स, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर ट्रॉपिक्स। ये भी रट लीजिए, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए, खासकर Navy वालों के लिए। अगला है which city is the venue of the eightieth session of the policy commission for the world customs organisation? Delhi, Dehradun, Indore या फिर Mumbai. Answer option number D Mumbai. अगला है Atlealem Debebe who won the 2018 Pune international marathon is from which country? तो कौन सी कंट्री से आपको बताना है? तो ये हैं इथियोपिया से, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा इसका, ठीक है, इथियोपिया, इथियोपिया से हैं ये एटलाविम डीबीबी। अगला है एक्स शिन्यू मैत्री 2018 started between India and which country? तो एक्स शिन्यू मैत्री ये चालू हुआ है इंडिया और जापान के बीच में। ये एक Airforce एक्सरसाइज है, ठीक है, जापान Airforce और इंडियन Airforce के बीच में। तो Airforce के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि Navy वालों के लिए नहीं, लेकिन अगर 98% चांसेस है Airforce के आने में तो 95% Navy के आने में, ठीक है। तो रट लीजिए एक्स शिन्यू मैत्री, जो भी मैंने बताया कि एक्सरसाइज वगैरह होती है सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। और कहाँ पर हो रही है ये भी पता होना चाहिए, ये हो रही है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, यूपी में। अगला है, हो रही है मतलब हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following cities is the venue of the international conference on bears? Udaipur, Patna, Agra फिर Pune. Answer option number D Pune. अगला है who has been honoured with the 2018 men's Ballon d'Or award? ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले करवा चुका हूँ कई बार ये Current affairs में। आंसर इसका option number C Luka Modric, ठीक है ना, तो ये लियोनेल मेसी है ना तो रोनाल्डो है। Answer option number C Luka Modric जो कि है क्रोएशिया टीम के खिलाड़ी। अगला है which state government has announced a new initiative Peetha to publicise government schemes? ये भी कई बार करवा चुका हूँ। पीठा इस इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया है? गवर्नमेंट की जो स्कीम्स आती है उनका एक तरह से एडवर्टाइज करने के लिए, उनको पब्लिसाइज करने के लिए ये है Odisha government. Option number A. यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। अगला है who has been appointed the new finance secretary of India? तो नया फाइनेंस सेक्रेटरी किसको बनाया गया है? ऑप्शन अपने देख सकते हो, इसका जो सही आंसर होगा ये होगा option number C S Venkataraman, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which is the first north eastern state to in India to launch pan India single emergency number one hundred twelve under E R S S? तो ये बन गया है नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट जिसका नाम है नागालैंड, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है who has become the first Indian to be elected in I S S F जजेस कमेटी? Yogeshwar Dutt, Pawan Singh, Raninder Singh या फिर अभिनव बिंद्रा। तो पहला इंडियन जो कि I S S F जज कमेटी में इलेक्ट हुआ वो है Pawan Singh, option number B सही आंसर होगा। अगला है who has clinched India's first ever international medal in in ultra running?
तो किसने ये किया है? सुनील शर्मा, एल एल मीना, उल्लास नारायण और या फिर के एस झा। तो पहला ये हु किसने first ever international medal in ultra running है? Ullas Narayan, option number C सही आंसर है। अगला है whose which noted artist is the winner of the Turner Prize for 2018। तो टर्नर प्राइज किसने जीता है 2018 का? ये जीता है शार्लॉट प्रॉडगर ने। किसने जीता है? शार्लॉट प्रॉडगर ने, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि government of Nagaland has inaugurated a new project named development of tribal circuit under the Swadesh Darshan scheme. This falls under the ambit of which central government ministry. तो ये है आपका मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंदर, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा, ठीक है, स्वदेश दर्शन स्कीम। अगला क्वेश्चन है कि India's longest rail road bridge Bogibeel bridge has built over which of the following rivers. ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर से बता दूँ, कई बार ये बता चुका हूँ, सब कुछ बता चुका हूँ इसके रिगार्डिंग क्या क्या पता होना चाहिए। तो पहले तो देखिए कौन से रिवर पर बना है, ये बना है ब्रह्मपुत्रा में। अभी क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, पहले तो कहाँ कौन सी रिवर में बना है, ब्रह्मपुत्र में। कौन से स्टेट बना है, असम में बना है। कौन से स्टेट दो स्टेट्स को कनेक्ट करता है, ये कनेक्ट कनेक्ट करता है असम और अरुणाचल प्रदेश को, ठीक है। और, और मैंने मेरे को काफ़ी चीज़ें मैं, मैंने आपको बताई थी पहले, ठीक है। एक तो ये हो गया रिवर हो गया, कौन सा स्टेट में असम और कौन से स्टेट कनेक्ट करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और कितना, हाँ कितना लंबा इसकी कितना है, ये है 4.9 किलोमीटर की लंबाई है और ये सबसे लंबा रेल कम रोड ब्रिज है, रेल रोड सबसे लंबा ब्रिज है, ठीक है। सबसे लंबा ब्रिज नहीं है, सबसे लंबा रेल रोड ब्रिज है। अगर सबसे लंबा रोड ब्रिज की बात करूँ तो वो आपका कौन सा, वो कौन सा है वो आप लिख के कमेंट सेक्शन में बताएंगे, वो भी आपका नॉर्थ ईस्टर्न में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो आप कमेंट सेक्शन लिख के बताएंगे कि उस सबसे लंबा ब्रिज कौन है इंडिया में भी। अगला क्वेश्चन है कि which of the following cities is the venue of the India water impact summit 2018। तो ये होने वाला है आपका ऑप्शन नंबर डी अमरावती। अगला क्वेश्चन है which union ministry has signed pact with Madame Tussauds wax museum to foster tourism, defence, ministry of defence, tourism, railways या फिर women and child development. Answer इसका बिल्कुल है option number C, ministry of railways ने ये साइन किया है मैडम तुसाद वैक्स म्यूजियम के साथ। अगला है जो the following is India's heaviest communication satellite that is recently launch. तो इंडिया की सबसे हैवीएस्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट कौन सी जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है, ये है, इसका नाम है जी सैट इलेवन जो कि इंडिया ने लॉन्च किया है इंडियन Airforce के लिए। कहाँ से लॉन्च की है? Indian air sorry Indian airforce के लिए लॉन्च किया जी सैट ट्वेंटी नाइन। ये लॉन्च की थी इंडिया ने फ्रांस से, ठीक है, <clears throat> फ्रांस से लॉन्च की थी, फ्रेंच गुए, फ्रांस जो फ्रांस की टेरिटरी है फ्रेंच गुएना, वहाँ से लॉन्च की है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है Asian Games gold medalist Swapna Barman has become the brand ambassador for digital platforming YONO. This app is offered by which of the following bank. तो योनो एक्चुअली पूछा गया कि इसमें योनो ऐप किसका है, जिस योनो ऐप का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है स्वप्ना बर्मन को, जो कि एशियन गेम्स में गोल्ड मेडलिस्ट हैं, ठीक है।
क्या नाम है, नाम पूछा जा सकता है आपसे, स्वप्ना बर्मन, ठीक है। अभी इनको योनो का बनाया गया, तो योनो किसका ऐप है, तो योनो एस बी आई का ऐप है। आपने अगर एस बी आई का ऐप इंस्टॉल कर रखा होगा तो उसमें नोटिफिकेशन भी बार बार आता है कि योनो इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। अगला है who is the author of the book blue water Ohio. तो ब्लू वाटर ओहायो के यहाँ पर लेखक कौन है, ये है अनूप सिंह। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इस वजह से Navy के लिए क्योंकि ये नेवल कमांडर रह चुके हैं, ठीक है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा अनूप सिंह, और Navy के बारे में ही ये बुक लिखी है उन्होंने अपने करियर के बारे में, तो अनूप सिंह इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है Neil Jayanarayan who passed away recently was the noted personality of which field. तो ये थे एग्रीकल्चर के, ठीक है, नील जय जय रमन, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा एग्रीकल्चर। अगला है Kandhamal haldi which is in news for its GI tag it's is produce in which of the following state. तो ये भी कई बार करवा चुका हूँ क्वेश्चन की कंधामल जो हल्दी होती है जिसको जीआई टैग मिला, जीआई टैग का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, तो ये किस स्टेट की है, झारखंड, त्रिपुरा, उड़ीसा या फिर West Bengal. Answer option number C Orissa, ठीक है। अगला है which Indian armed force force has recently conducted X clean sea 2018 at sea of Port Blair. तो ये किया है इंडियन कोस्ट गार्ड ने। किस, ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो एक्स क्लीन सी 2018 है ये पोर्ट ब्लेयर में किया गया है, कौन, किसके द्वारा, किस आर्म्ड फोर्स के द्वारा ये किया गया है, इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में, ठीक है। इंडियन Navy के साथ इसको आप वो मत कीजिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, इन दोनों के बीच में बहुत अंतर होता है। अंतर क्या होता है इसकी रिगार्डिंग भी एक वीडियो बना चुका हूँ कि इंडियन Navy और इंडियन कोस्ट गार्ड में अंतर क्या होता है, तो अगर आपने नहीं देखी तो जाके देख सकते हो, आप सर्च करोगे इंडियन, या तो फिर मैं लिंक डाल दूंगा बताना तो डिस्क्रिप्शन में। अगला क्वेश्चन है इंडी इंडिएट sorry Ideate for India is the joint collaboration between National e Governance Division and which technological giant. तो ये है इंटेल के साथ, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा इसका, इंटेल। अगला है which who among the following have won the I A F athletes of the year award, Eliud Kipchoge, Caterine Ibarguen या फिर both A and B B या फिर Valerie Adams. Answer option number C both A and B. दोनों ने ये जीता है अवार्ड। एक्चुअली इन्होंने मेल कैटेगरी में जीता है और उन्होंने फीमेल कैटेगरी, ठीक है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि I A A F athletes year of the award जीता है एलियूड किपचोगे जो कि है मेल कैटेगरी में, और कैटरीन इबारगुएन ये इन्होंने फीमेल कैटेगरी में जीता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which former Indian diplomat has been elected to the to an Asia Pacific seat uh, seat on the UN Committee on Economic, Social and Cultural Rights? Nirupam Rao, Preeti Saran, Meera uh, Shankar या फिर Lalit Mansingh. Answer option number B Preeti Saran. अगला है क्वेश्चन कि which state government has launched smart initiative for our agri business and rural transformation. तो किसने स्मार्ट इनिशिएटिव लॉन्च किया है? केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र फिर Assam. Answer option number B Tamil Nadu. अगला क्वेश्चन है who what is the India's position in terms of C O two emitter in 2017 as per recent study by Global Carbon Project. तो भारत की सी ओ टू एमिशन यानी कि जो सी ओ टू एमिशन होता है उसमें भारत की रैंकिंग क्या है? भारत की रैंकिंग है चौथी। पहले नंबर पर आता है यूएसए, दूसरे नंबर पर आता है चाइना, तीसरे नंबर पर आता है यूरोपियन यूनियन और चौथे नंबर पर आता है इंडिया और उसके पाँचवें नंबर पर आता है रसिया। अगला क्वेश्चन है what is the theme of the 2018 world soil day? तो वर्ल्ड सॉइल डे अभी मैंने बताया था कि पाँच December को मनाया जाता है, एट्थ डे एक December को मनाया जाता है। तो वर्ल्ड सॉइल डे की थीम क्या थी? तो थीम थी be the solution to soil pollution, ठीक है, यानी कि जो भी सोल्यूशन, जो सॉइल पोल्यूशन हो रहा है उसके आप सोल्यूशन बनिए। अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं, who has been appointed as the new chief economic adviser? Pranab Bardhan, Jayati Ghosh, Jagdish Bhagwati, फिर कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यन। तो कृष्णामूर्ति सुब्रमण्यन इसका सही answer option number D, chief economic adviser इन्हें को बनाया गया अभी। अगला क्वेश्चन है, Maulana Asrar ul Haq Qasmi who passed away recently was a Lok Sabha MP from which Bihar constituency? तो कौन सी बिहार कॉन्स्टिट्यूएंसी से ये थे जो भी रिसेंटली इनकी डेथ हुई है, मौलाना असरारुल हक कासमी? तो ये थे आपके ऑप्शन नंबर डी किशनगंज, ठीक है, किशनगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी के थे ये। अगला है which short story writer has bagged 2018 Sahitya Akademi award for the Kashmiri language? तो ये जीता है मुश्ताक अहमद टांटरे ने, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मुश्ताक अहमद टांटरे ने जीता है। अगला है द यूएन फूड, क्या है, the UN food and agriculture organisation यानी F A O has decided to observe which year as the international year of millets? 2021, 2024, 2023 या 2022? आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2023, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which country government has recently enacted controversial law to accept foreign blue collar workers? तो ब्लू कॉलर वर्कर्स को कौन एक्सेप्ट करेगी, कौन सी कंट्री? तो पहले तो पता होना चाहिए ब्लू कॉलर वर्कर्स होते कौन है। ये मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर होता है ना, उसको वो जो उसमें लोग काम करते हैं उसको बोलते हैं ब्लू कॉलर वर्कर्स, चाहे मैन्युफैक्चरिंग हो चाहे सैनिटेशन वगैरह हो, ठीक है। एक तरह से आप बोल सकते हो कि जो ग्रुप डी की जॉब्स होती हैं उनको जो परफॉर्म करते हैं उनको ब्लू कॉलर जॉब्स बोल, जॉब्स बोलते हैं, और उनमें जो लोग काम करते हैं उनको बोलते हैं ब्लू कॉलर वर्कर्स। तो कौन सी कंट्री ने भी बनाया है? ये बनाया है जापान ने, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है which country set become the world's first country to make all its public transport free by 2019, यानी कि 2019 से कौन सी कंट्री जो है सब पूरा पब्लिक फ्री ट्रांसपोर्ट कर देगी? तो ये है लग्जमबर्ग। कौन से ऑप्शन में मिल जाएगा ये? ऑप्शन नंबर डी लग्जमबर्ग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what is the theme of the 2018 international volunteers day? तो इंटरनेशनल वॉलंटियर्स डे की यहाँ पर थीम क्या रखी गई है? तो इसकी थीम क्या रखी गई, इसकी थीम है option number A volunteers build resilient communities, option number A, ठीक है। अगला है which union ministry has been conferred the Skoch award for national significance? तो स्कोच पर अवार्ड किसको मिला है? मिनिस्ट्री ऑफ।
New and renewable energy, option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which state is the venue of the 2018 startup India venture capital summit. तो 2018 startup India venture capital summit के यहाँ पर कौन सा स्टेट होस्ट करेगा? आंध्र प्रदेश, गोवा, केरला या फिर Tamil Nadu? Answer option number B Goa, the beautiful city, option number B, ठीक है, या फिर स्टेट सॉरी। अगला है which of the following has become the India's second container cargo sector on inland waterways I W. तो ये बन गया है आपका Kolkata Patna, option number B सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79 की ए आई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है, इसका मतलब होता है artificial intelligence. A I for all global hackathon has been launched by NITI Aayog in partnership with which countries A I startup, यानी किस कंट्री के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप के साथ लॉन्च किया है? सिंगापुर, जापान, फ्रांस या फिर South Korea. Answer option number D South Korea. अगला है Prasad scheme which is news recently was launch on behalf of which union ministry. तो प्रसाद स्कीम जो कि बहुत न्यूज़ में चल रही है, तो उसने उसको किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया? तो उसको लॉन्च किया आपकी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म में, टूरिज्म ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। अगला है which state government has launched Mukhyamantri Teerth Yatra Yojana for senior citizens. तो किसने यहाँ पर मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा या, तीर्थ यात्रा योजना निकाली है? कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने पूछा? उड़ीसा, झारखंड, दिल्ली या फिर Punjab. Answer option number C Delhi. अगला है who has won the Glinka world soil prize 2018। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार करवा चुका हूँ पहले। किसने यहाँ पर ग्लिंका वर्ल्ड सॉइल प्राइज जीता है? तो ये जीता है रतन लाल ने, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हुआ इसका। अगला क्वेश्चन है Ajay Rohira who has created world record for highest first class debut score in cricket history is from which state. तो अजय रोहेरा ने बहुत अच्छा स्कोर किया यहाँ पर, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है, फर्स्ट क्लास डेब्यूट में। कई बार क्वेश्चन करवा भी चुका हूँ आपको। तो कौन से स्टेट के हैं? तो ये हैं मध्य प्रदेश के। उन्होंने रणजी में मध्य प्रदेश की तरफ से खेलते हुए ये, ये हाईएस्ट यहाँ पर रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है, रन का, ऑप्शन नंबर सी मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है which of the following states has become the India's first state to have four international airport. तो कौन इंडिया का सबसे पहला स्टेट बन गया है जहाँ पर चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट है? तो ये बन गया है केरला। कौन से ऑप्शन में है? ये ऑप्शन नंबर डी केरला, ठीक है। अभी यहाँ पर रिसेंटली एक कोन्नूर नाम के एयरपोर्ट का उद्घाटन हुआ है, जिसका उद्घाटन होते ही ये पहला एक ऐसा स्टेट बन गया जहाँ पर चार इंटरनेशनल एयरपोर्ट देखने को आपको मिल जाएंगे। <clears throat> इसका उद्घाटन वाइस प्रेसिडेंट ने किया था, जो कि है वेंकैया नायडू। अगला क्वेश्चन है who has won the trophy of mister super super national. तो ये जीती है आपकी प्रथमेश मौलिंगकर। प्रथमेश मौलिंगकर रट लीजिए, प्रथमेश मौलिंगकर ने उन्होंने जीती है मिस्टर सुपर नेशनल 2018। अगला है on which date Indian Navy celebrated the submarine day. ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताएंगे क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार करवा चुका हूँ और आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है कि इंडियन Navy ने अपना सबमरीन डे किस दिन सेलिब्रेट किया? 10 December, 11 December, 8 December या फिर 9 December. प्लीज़ इसका आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन में। मैंने सिर्फ आप लोगों से अभी तक 2 या 3 क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है what is the name of China mission launch to the far side of the moon recently? तो चाइना ने अभी कौन सा एक मिशन लॉन्च किया है मून चंद्रमा के लिए, ठीक है। तो ये लॉन्च किया change E four, option number A सही आंसर होगा। और ये चाइना का पहला मैंड मिशन है कहाँ पर, चंद्रमा के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा, चेंज ई फोर। अगला है which I I T has won the D S C I excellence award 2018 for cyber security education. तो आई I T मतलब कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को किस आई I T को ये अवार्ड मिला है, तो ये मिला है I I T Kharagpur, option number B. Kharagpur कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which city is the venue of the 2018 military literature festival. तो मिलिट्री 2018 लिटरेचर फेस्टिवल का यहाँ पर कौन सिटी यहाँ पर होस्ट करेगी, चंडीगढ़, देहरादून, हैदराबाद या फिर New Delhi. Answer option number A Chandigarh. अगला क्वेश्चन है who has become the youngest Indian golfer to win Asian Tour of Order of Merit. तो कौन सा यहाँ पर यंगेस्ट इंडियन गोल्फर बन गया है Asian Tour Order of Merit जीतने वाला, ये बन गए शुभांकर शर्मा। ये कई बार कवर करवा चुका हूँ आपको करंट अफेयर की वीडियो में, और इंपॉर्टेंट भी आपके Airforce और Navy एग्जाम के लिए, तो रट लीजिए शुभांकर शर्मा इंडियन गोल्फर बने हैं यंगेस्ट, जिन्होंने एशियन टूर में ऑर्डर ऑफ मेरिट अवार्ड जीता है। अगला है doctor Rajneesh Giri has been awarded the DBT innovative young biotechnologist award 2018 for which for his purpose innovative idea on Ebola virus, chikungunya, H I V फिर Zika virus. Answer option number D Zika virus. ये भी जीका वायरस बहुत फैल रहा होगा, आपको पता है राजस्थान के अभी इस साल देखने को मिले हैं कई केसेस। और इसका एक सबसे बड़ी डिजीज़ होती है माइक्रोसेफेली, ठीक है, माइक्रोसेफेली जिसके तहत क्या होता है, अगर जो प्रेग्नेंट वीमेन को अगर ये हो जाता है तो जो बच्चा होता है उसका जो सिर का साइज़ होता है वो छोटा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। उसी के रिगार्डिंग इन्होंने अभी एक आप बोल सकते हो कि रिसर्च की है, ठीक है। तो रजनीश गिरी किसने किस रिलेटेड है, जीका वायरस। अगला है the central government contribution in national pension scheme NPS has raised to how much percent from the existing 10%। तो 10% से बढ़ाकर नेशनल पेंशन स्कीम को कितना परसेंट कर दिया गया है, ये कई बार बता चुका हूँ, ये कर दिया गया है 14%। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है which of the following district courts will become the first in India to accept e payments. तो कौन सी हाँ पहली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इंडिया में बन जाएगी जो कि ई पेमेंट्स एक्सेप्ट करेगी? Delhi, Pune, Kolkata, Chennai. Answer option number B Pune, ठीक है। अगला है which state tourism of India has hosted the first ever adventure next 18 in Asia. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए राजस्थान, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका कि on which date the 2018 international anti corruption day is observed. तो यहाँ पर 2018 इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे किस दिन होता है? 10 December, 9 December, 11 December या फिर 12 December. Answer option number A 10 December, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि which of the following has become the new district of Arunachal Pradesh. तो अरुणाचल प्रदेश के यहाँ पर कौन सी नई डिस्ट्रिक्ट बन गई है? लेपारादा, पेक्के कसांग, मनीगोंग या फिर Shi Yomi. Answer option number B Pakke Kessang, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि as per latest report migration and development brief, India is expected to retain its position as the world's top recipient of remittance in 2018। The report is release by which international organisation? तो बाहर रेमिटेंसेज होती हैं जो विदेश से पैसा आता है इंडिया में, जो जैसे कि इंडिया के जो लोग हैं बाहर रह रहते रह, रहते हैं, वो जो भारत से पैसा भेजते हैं उसको रेमिटेंस बोलते हैं। तो इंडिया टॉप पोजीशन पर रहेगा, ये किसने बोला? ये बोला वर्ल्ड बैंक ने। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 98 number, which of the following organisation has release the global nutrition report for 2018? तो ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट यहाँ पर रिलीज की है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने। अगला क्वेश्चन है 99 number, which state government has recently launch a 24 hour helpline 181 for women facing harassment? तो ये लॉन्च की है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने वीमेंस के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु। आखिरी क्वेश्चन आंसर आपको देना है, which hockey academy has clinched the one fiftieth all India Aga Khan gold hockey cup tournament 2018? तो किसने Aga Khan gold hockey cup tournament जीता है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, सेल या फिर इंडियन रेलवेज? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्योंकि क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है आपके एग्जाम में। तो ये था पहला पार्ट इस कंपाइलेशन का। देखिए बहुत लगातार थर्टी फाइव मिनट्स मैंने ब्रेक भी नहीं लिया बीच में, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो बहुत मेहनत लगी है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, से शेयर कर देना हो सके तो, और कुछ डाउट है कमेंट सेक्शन पूछ लेना, जो पूछा है क्वेश्चन उसका आंसर कमेंट सेक्शन में। धन्यवाद।